Hello friends, welcome to GAMDAR edu. जैसा कि आप देख रहे हैं, आज आपके सामने एक और नई वीडियो लेकर आया हूं। यह वीडियो होने वाला है परसेंटेज के ऊपर। परसेंटेज के ऊपर मैंने कई सारी वीडियोस बना रखी है, जो कि part one, part two, part three और पार्ट फोर, और ये बनने जा रही है पार्ट फाइव के नाम से, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है वो सीक्वेंस में चलता हुआ आ रहा है। अगर आप पार्ट वन, पार्ट टू इन सब की प्रैक्टिस करते हुए और पा-, पार्ट फाइव की भी अगर प्रैक्टिस करते हैं तो आपका एक बेस मजबूत हो जाएगा, ठीक है। और ये क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिलेक्टेड क्वेश्चन है, ठीक है। जो भी गवर्नमेंट जॉब में जितने भी क्वेश्चन आते हैं, group D, NTPC, railway, SSC, CGL, उन सबसे एक सिलेक्टेड क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि दो संख्या एक तीसरी संख्या से तीस प्रतिशत व सैंतीस प्रतिशत कम है, तो दूसरी संख्या पहली संख्या से कितने प्रतिशत कम है। क्वेश्चन का मतलब यह है, ठीक है। लेकिन यह क्वेश्चन मैं आपको अभी सिंपल तरीके से समझाऊंगा कि सिंपल आप कैसे निकालेंगे, ठीक है। आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है कि अगर आप क्वेश्चन ही समझ नहीं पाते हैं तो आपको फिर क्वेश्चन हल करना मुश्किल लगता है, ठीक है। लेकिन मेरा मोटो यह है कि मुश्किल ना करके आसान करना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन को एक बार और समझते हैं, उसके बाद करते हैं। देखिए, दो संख्या एक तीसरी संख्या से तीस प्रतिशत अधिक है, तो देखिए हमें दो संख्या तो मालूम है, पहला संख्या क्या है तीस है, ठीक है, और, और दूसरा क्या है वो सैंतीस है। लेकिन हमें क्वेश्चन का एक फॉर्मूला होता है, एक ट्रिक होता है निकालने के लिए। तो देखिए हम मान लेते हैं ये हमारे हो गई क्या फर्स्ट, ठीक है, ये हो गया हमारी फर्स्ट, ठीक है, और ये हो गया हमारा दूसरी संख्या, और ये हो गया हमारी क्या तीसरी संख्या, ठीक है। तीसरी संख्या को हम मान लेंगे कितना, सौ मान लिया। तीसरी संख्या को कितना मान लिया, सौ, क्योंकि यहाँ पे कोई हमारे वैसे बात नहीं हो रही कि भाई पाँच सौ रुपये छः सौ रुपये इनमें बात नहीं हो रही, यानी कि नंबर्स में कोई बात नहीं हो रही, परसेंटेज में बात हो रही है, तो इसलिए हम मान सकते हैं, ठीक है। तो हमने मान लिया सौ, तीसरी संख्या हमारा क्या है सौ है, ठीक है। अब कहने का मतलब यहाँ पे कम की बात हो रही है, क्या हो रही है, कम की बात हो रही है। ये एक तरीका है, जैसा बता रहा हूँ आपको ऐसे ही करना है इस तरह के फॉर्मेट का। कम की बात हो रही है तो क्या करेंगे, सौ में से देखिए ये सौ है यानी कि हंड्रेड है, सौ में से हम क्या करेंगे तीस माइनस करेंगे एक बार, ठीक है। तीस माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा सत्तर। तो जो हमारा पहली संख्या हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, पहली संख्या सत्तर, ठीक है। आप देखेंगे दूसरी संख्या, तो दूसरी संख्या को भी वही करेंगे, सौ में से क्या करेंगे सैंतीस को माइनस कर देंगे, तो माइनस करने में हमारे पास क्या आ जाएगा सिक्सटी थ्री, ठीक है, यानी कि तिरसठ। तो हम लिख देंगे जो दूसरी संख्या है वो हमारा तिरसठ है, ठीक है। यहाँ तक आपको इतना कर लेना है। उसके बाद क्या करना है देखिए, तो अब कह रहा है क्वेश्चन में कि तो दूसरी संख्या यानी कि दूसरी संख्या ये वाली दूसरी संख्या पहली संख्या से यानी कि इस वाली संख्या से कित, कितने प्रतिशत कम है, क्या है, कितने प्रतिशत कम है। तो पहले सबसे पहले इन दोनों को क्या निकालना है, डिफरेंट निकालना है, यानी कि इन दोनों में क्या अंतर है, ठीक है। तो इन दोनों में सात का अंतर आ रहा है, कितने का, सात का, यानी कि सेवन का अंतर, ठीक है। और कंपेयर किससे करने को कह रहा है कि दूसरी संख्या पहली संख्या से, यानी कि ये वाला संख्या पहली संख्या से कितना कम है, ठीक है, कितना प्रतिशत कम है। तो देखिए सात है तो हम लिख देंगे ऊपर सात, ठीक है, और किससे, सत्तर से कंपेयर कर रहे हैं तो बटे में लिख देंगे हम सत्तर, ठीक है, और गुना में कर देंगे हंड्रेड, यानी कि सौ प्रतिशत। आप देखेंगे यहाँ पे हम काट देंगे, जीरो से जीरो कट जाएगा हमारा, इस सात से यह सात कट जाएगा। तो देखिए जो हमारा आंसर फाइनल निकल के आता है वो हमारा निकल के आता है दस प्रतिशत, यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। यह क्वेश्चन बहुत ही सरल था फ्रेंड्स। चलिए इसी तरह के एक और क्वेश्चन देखते हैं जिससे आपको डाउट और कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब जो आपके सामने क्वेश्चन नंबर सेकंड है, यानी कि दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या कह रहा है कि यदि ए की आई बी की आई से 20% अधिक हो, यहाँ पे अधिक की बात कर रहे हैं, ठीक है, अधिक हो तो बी की आई यानी कि तो बी की आई ए की आई से कितने प्रतिशत कम है, यानी कि कितना प्रतिशत कम है, किसकी। आप देखो क्वेश्चन को समझना पड़ेगा, यहाँ पे आपको क्वेश्चन को क्या करना है, एक बार ऐसे पढ़ लेना है, ठीक है। और जब आप क्वेश्चन करने लगोगे तो उसके बाद आपको बारीकी से क्वेश्चन को पढ़ना है, यानी कि रीड करना है। तो चलिए देखते हैं, अब हम करेंगे बारीकी से। देखिए कह रहा है यदि ए की आई यानी कि ए जो है उसकी आई, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं ए, ठीक है, ए की आई, ए की आई बी की आई से, यानी कि यहाँ पे लिख लेते हैं हम बी, बी की आई से 20% अधिक हो, यानी कि मान लो ये जो बी है ना, इससे ए जो है ना ये ज़्यादा है, कितना ज़्यादा है, 20 ज़्यादा है, यानी कि 20% ज़्यादा हो, यानी कि कह रहा है कि अगर ज़्यादा होने पर, यानी कि ज़्यादा है, मान लीजिए ज़्यादा है ये, ठीक है, ज़्यादा हो तो बी की आई ए की आई से कितने प्रतिशत कम है, ठीक है। यहाँ पे तो अधिक है, कौन अधिक है, बी से ए ज़्यादा है, ठीक है। और यहाँ पे क्वेश्चन जो पूछ रहा है, क्वेश्चन में वो पूछ रहा है कि बी की आई ए की आई से कितना प्रतिशत कम है। तो इस तरह के क्वेश्चन करने के लिए सबसे पहले हम मान लेंगे यहाँ पे 100, क्या मान लेंगे, 100। इसको हमने माना, क्या करा, इसको हमने माना, इसको हमने 100 मान लिया, ठीक है। आप देखिए ये कह रहा था ए की आई बी की आई से कितना 20% ज़्यादा है, तो अगर ये 100 होगा तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा 120, ठीक है, क्योंकि ये प्लस हो जाता है, चाहे आप प्रतिशत भी निकालोगे तब भी आप देख लेना, ये 100% है, ठीक है, और ये कितना है, इसमें 20 ज़्यादा है तो 120 हो जाएगा। तो इस इस तरह से आपको निकाल लेना, यही इसका तरीका है। उसके बाद देखो अब आपको क्या करना है, देखिए अब जो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि बी की आई, यानी कि ये जो बी है इसकी आई ए की आई से कितना प्रतिशत कम है, तो जब इसका पूछ रहा है यानी कि बी कितना प्रतिशत कम है ए से, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन करने के लिए आपको डिफरेंट निकालना है, यानी कि अंतर। तो देखिए 20 का अंतर है, ठीक है, तो 20 का अंतर है, तो बी की आई ए की आई से कितना कम है, किससे पूछ रहा है, ए की आई से, तो ए हमारा कितना है 120, तो लिख देंगे ऊपर 20, ये वाला जो 20 आया अंतर, अंतर को हमने ऊपर लिख देना है, और जिससे कंपेयर कर रहा है, ठीक है, 120 से, यानी कि ए से कंपेयर हो रहा है, तो ये हम नीचे लिख देंगे 120, ठीक है, और गुना में लिख देंगे 100 प्रतिशत, ठीक। यहाँ पे गुना करने के बाद इस जीरो से इस जीरो को काट देंगे, ठीक है, और इस दो से इससे कट जाएगा, यानी कि छः आ जाएगा, यानी दो एकम दो और दो छः बारह, तो छः आ गया, और यहाँ पे टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, यानी कि पचास बटे तीन, क्या आ जाएगा हमारा पचास बटे तीन प्रतिशत, ठीक है। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो जो हमारा आंसर निकल के आया वो आएगा सोलह पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत, ये हमारा फाइनल आंसर होगा, ठीक है। इसको चलिए अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए फ्रेंड्स, जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है ये थोड़ा सा कुछ हल्का सा चेंजेस हो जाएगा, ठीक है, पर तरीका वही है, सिंपल तरीका है, लेकिन बस आप देखते रहिए। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, यदि x का मान, ठीक है, यदि ये वाला जो x है इसका मान y के मान से 25% कम हो, ठीक है, यानी कि इसका जो मान है y के मान से कितना कम हो, 25% कम हो, तो y का मान x के मान से कितना प्रतिशत अधिक है, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब है जो y जो है वो x का मान कितना 25% अगर कम हो, ठीक है, तो y का मान जो है x के मान से कितना प्रतिशत अधिक होगा, यानी कि y का मान x से कितना ज़्यादा होगा, ठीक है। तो चलिए इस तरह का क्वेश्चन हम करते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन का एक तरीका होता है, 25% क्या है यहाँ पे अभी कम है, देखो कम बोला है ना कम, तो हम क्या करेंगे 100 में से 25 को कर देंगे माइनस, तो हमारा जो निकल के आएगा वो आएगा 75, क्या आएगा 75, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जो ये 75 जो निकल कर आया हम ऊपर लिख देंगे 25, ठीक है, और बट्टे में लिख देंगे 75, ठीक है, और गुना में कर देंगे 100, क्या करेंगे गुना में 100%, ठीक है। ये इसका मेथड होता है, यानी कि तरीका होता है। क्या होता है तरीका, फिर आप ध्यान से एक बार देख लीजिएगा। देखिए यदि x का मान y के मान से 25% क्या हो, कम हो, कम के केस में माइनस करेंगे और अधिक के केस में प्लस करेंगे। क्या करेंगे, अधिक के केस में प्लस करेंगे। तो चलिए देखते हैं, 25% अगर कम हो तो हमने 100 में से माना, ये जो 100 है हम इसको मान मानते हैं परसेंटेज में, तो 100 में से हमने क्या करा 25 को माइनस कर दिया, ठीक है, तो 75 आया, तो हमने ऊपर लिख दिया 25, इस वाले 25 को ऊपर लिख दिया, ठीक है, और इस वाले जो माइनस करके जो आया उस 75 को हमने यहाँ पे लिख दिया बटे में, ठीक है, और गुना में कर दिया 100% से गुना करते हैं क्योंकि हम प्रतिशत में आंसर निकालेंगे, ठीक है। इतना करने के बाद आप क्या करेंगे, इसका आप पूछ रहा है कि x के मान से कितना प्रतिशत अधिक है। अभी इसका सॉल्व करके निकाल देंगे तो उतना प्रतिशत हमारा क्या होगा, अधिक होगा। तो देखिए 25 से कम 25 और 25 तिया पिछहत्तर, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका 100 बटे में तीन, क्या आ जाएगा 100 बटा तीन आपका आ जाएगा, ठीक है। तो इसको जब हम काटेंगे तो हमारा आंसर जो निकल कर आएगा वो क्या आएगा, तैंतीस पूर्णांक क्या आएगा, तैंतीस पूर्णांक एक बट्टा तीन प्रतिशत आपका फाइनल आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब इतना प्रतिशत अधिक है। तो चलिए ये क्वेश्चन बहुत सिंपल था और एक और क्वेश्चन देखते हैं, उसके बाद वीडियो को समाप्त करते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा होने वाला है, इसी से रिलेटेड है, ठीक है। अगर वो समझ जाते तो आप कम और अधिक में बिल्कुल नहीं घबराएंगे। तो चलिए उसको भी देख लेते हैं। चलिए फ्रेंड, अब हम क्वेश्चन नंबर फोर्थ को देखते हैं कि x की आई y की आई से 20% अधिक है, ठीक है। उसमें क्या बोल रहा था, कम बोल रहा था, क्वेश्चन वही है सेम, बस उसमें कम बोल रहा था, इसमें अधिक बोल रहा है। तो चलिए आप भी निकाल के देखिए, कॉपी पेन निकाल के फटाफट, ठीक है। तो देखिए जो कह रहा 20% अधिक है, तो y की आई से, यानी कि y की आई x, x की आई से कितना प्रतिशत कम है, ठीक है। यानी कि कह रहा है y की जो आई है वो x की आई से कितना प्रतिशत कम है। इसमें तो आपका क्या बोल दिया, अधिक है, ठीक है। यानी कि x की आई जो है y की आई से अधिक है, यानी कि x इस बार ज़्यादा है, उस बार y ज़्यादा था, ठीक है। यानी कि उस बार x कम था, इस बार x ज़्यादा है, ठीक है। तो चलिए अब क्वेश्चन को देखते हैं। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि y की आई से x की आई में कितना प्रतिशत क्या है, कम है। तो चलिए मेथड बिल्कुल वही रहेगा, हम इसको मान लेते हैं 100, ठीक है। अधिक पूछ रहा है तो हम इसमें कर देंगे 20 को प्लस, ठीक है। तो हमारा जो निकल के आएगा वो कितना आएगा, 120, ठीक है, 120 निकल के आएगा। तो हम रख देंगे क्या, ऊपर रख देंगे 20 और नीचे कर देंगे बटे में 120, ठीक है। और गुना में क्या करेंगे, 100% से हम क्या कर देंगे, गुना करेंगे इसको, इस जीरो से इस जीरो को काट देंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपको, इस दो को यानी कि टू के टेबल से कट जाएगा, देखिए दो एकम दो, दो छः बारह, ठीक है। अब इससे दो के टेबल से ये भी कट जाएगा, दो तिया छः, दो पंचे दस, ठीक है, यानी कि पचास, पचास बटे में तीन आ रहा है, ठीक है। अगर पचास बटे तीन को अगर जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा सोलह पूर्णांक दो बटा तीन, हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये हमारा फाइनल आंसर होगा, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल था। देखिए एक बार और फिर से समझिए, इसमें कह रहा है कि x की आई, ठीक है, y की आई से 20% अधिक है। क्या है इसमें, अधिक के बारे में बात हो रही है, लेकिन उसमें क्या हो रहा था, कम के बारे में बोल रहा था, जो इस साइड में कम लिखा हुआ था, ठीक है। तो अब कह रहा है कि y की जो आई है x की आई से कितना प्रतिशत कम है, ठीक है। उसमें ज़्यादा पूछ रहा था लेकिन इसमें कम पूछ रहा है। तो बस यही इतना ही अंतर था। I hope video आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूले, और अगर आप चैनल पे नए व्यूअर्स हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।